हेलो गाइस आप सभी का बाला की रसोई यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है मोटी मिर्ची का राई वाला अचार बनाना तो आई ये बनाते हैं मोटी मिर्ची का राई वाला अचार हरी मिर्ची का चार बनाने के लिए ये हमने मोटी हरी मिर्च ली है ये हमने 500 ग्राम हरी मिर्च ली है और ये कुछ मसाले लिए है एक चमच हमने आमचूर पोडर लिया है दो चमच हमने नमक लिया है और दो चमच हमने राई ली है दो चमच हमने साबुद्धनिया लिया है औ और एक चमच हमने सोंफली है और एक ही चमच हमने अजवैन और आधा चमच हमने लाल मिर्ची पोडर लिया है और एक कटोरी हमने ओईल लिया है ओईल को मैंने पहले से ही गरम कर लिया है यह बनाते हैं मोटी मिर्ची का ड्राई वाला अचार और सबसे पहले मैं मिर्ची में चीरा लगा लूँगी और यह हमारी सारी मिर्ची में चीरा लग चुका है अब मैं मसाला तियार करूँगी इसका अब मैं इसमें यह धनिया डाल दूँगी मिक्सी के जार में सौफ डाल दूँगी अजवैन और यह मैं राई डाल दूँगी और इसे में दर दरा पीस लूँगी साथ ही यह नमक डाल दूगे मैं इसमें और यह लाल मिर्ची पॉर्डर आम चूर यह सारे में एक साथ मिख्सी में डाल दिये हैं और इन्हें opportunities दरा पिस लोगी मैं और यह हमारा मसाला दरदरा पिस कर तियार हो चुका है इसी में प्लेट में निकाल लूँगी, जादा बारी की ही नहीं किया है, दरदरा ही रखा है, और अब मैं इसके अंदर ये एक सर्वी स्पून ओईल डाल रही हूँ, और इसे में हाथ से ही मिक्स करूँगी, मसाले में ओईल अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब मैं इस मिर्ची में ये मसाला भर लूँगी, और इसी में एक बाउल में रखती जाओंगी मसाले को भर के नहीं, और इस ये वर्पर अच्छे, और ये जाओंवी, और इसी परकार से मैं अपनी सारी मिर्ची को भर लूगे मसाले में और यह हमारी सारी मिर्ची भर कर तयार हो चुकी है मसाला बचा हुआ है यह भी मैं इस मिर्ची के बीच में ही डाल दूँगी अब मैं इस मिर्ची के उपपर ओल डाल दूँगी इसी डब्बे के अंदर डाल के ओल डाल सकते हैं मैं इसी बाउल के अंदर ही ओल डाल दूँग ये मैंने एक कटोरी ओल लिया है पूरा और ये हमारा भर्वा मिर्ची का अचार बनकर तियार हो चुका है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद ये एक थाफ़ पranchिल, पnd पाश़ चिलिए करें, और दोले प्तोची का अचार भी कर दो बनकर करें जार्ट च। बनकर अचेजर करें दो अचे अचार्ट बनकर को माड़ी तोले है